दोस्तों आप लोगों को पता है कि 249 सेटालाइट को इंडिया ने पीछले तीन सालों में इस्प्रेस में छोड़ दिया और उसको जो खोड़ने में जो खर्च आया दोस्तों वो 6289 करोल रुपय है तो इतनी बड़ी रकम खर्च हुई है लेकिन वो इंडिया सरकार हमारे ल दोस्तों आप है दोस्तों अगर आपके मोवाइल मेनेजर आ रही है लुक और और मोनोकली मसकली नहीं मोनोकली तो आप जल से जल उसे अनिस्टॉल करिए वरना आपका डेटा लीक हो सकता है चलिए दोस्तों आगे बढ़ते आगे जो ठीक न्यूज आ रहो वो फेस्बुक की तरफ से आ रह है तो आप लोग में से कितने लोग डार्क मोड को पसंद करते हैं या फिर आप ट्यूटर इस्तेमाल करते हैं मैं कमेंड़ बताई चलिए अगली न्यूस की तरफ बढ़ते हैं तो ऐसा बता जा रहा कि कल मैंने बताया था कि नेट्फलिक्स जो है दोस्तों मोबाइल के लि आइटी के एक प्रोफिसर में ये बताया कि 11 तरीकों से वाट्स अप को हैक कर सकते हैं वह डिटेल मैं कल बताऊंगा कैसे चलिए आगे बगते आगे जो डिगनी जार्व वह वह वाट्स आप के तरफ से आ रहा है उनके जो हेड है बहुत ही जल्दी इंडिया में आने वाल आप ट्रांजेक्शन इस तरह को कुछ आने वाला है आप देखे जब ही आएगा तो इसके सारी डिटेल देंगे दोस्तों बात करते हैं विंडोस की तो विंडोस 10 में दोस्तों एक अलग तरह का अपडेट रिलीस किया गया है जिसमें उसका मैनिल चेंज हो गया है बहुत ह जलग तरीका देखरा आप इसके इन में देख सकता है तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है चलिए दोस्तों बात करते हैं एक अपना लैप्टॉप रिलीस किया है दोस्तों लाँच किया है वो ऐसा बताया जा रहा कि है एक स्पेक्टर अल्टा बुक है दोस्तों यह एक generation 4i7 पर है दोस्तों 16GB की RAM जो DDR4 पर क्लॉक है दोस्तों और ऐसा ही बताया जा रहा है कि 512GB की इसमें हाट डिस होने वाली है और चार सेल का इसमें वैटरी होने वाला है जो बहुत ही दिर चलेगा तो इस तरह की कुछ rumors सारी आपको क्या लगता है कि आप लेंगे लेकिन इ यह बहुत ही कमाल का है दोस्तों आप लोग mobile देखे होंगे छोटा से छोटा से छोटा से छोटा लेकिन आप लोग AC देखे हैं छोटा से छोटा से छोटा से छोटा से छोटा से सोनी ने दोस्तों एक AC लांच किया है जिसका नाम है रियन पोकेट करके नाम भी कुछ उल्ट लगेगा चलिए दोस्तों बात करते है अगली नीस की तो अगली नीस जो आ रहे है क्या आप खरीदेंगे, स्क्रीन में देखें, मज़ा आएगा चलिए दोस्तों बात करते हैं Samsung की, तो Samsung का Galaxy Fold वाला जो फोन है, उसमें मैंने वीडियो बना है, आप जाके देख सकते हैं तो Fold वाला जो फोन है दोस्तों, यह सितंबर में लांच हैना वाला है, कमपणी ने अलांसमेंट कर दिया है, अब बताइए आपको कैसा लग रहा है, सुनके चलिए दोस्तों बात करता है, Samsung फूट पर है और हमें सब को कन्फ्यूज कर रहा है क्योंकि Samsung Galaxy A10 के बाद A10 इस लांच किया है, दोस्तों 7990 इसकी प्राइज है वही सारा स्पेसिफिकेशन वागरा सारा सेम है, HD Plus की सिर्फ डिस्पले दे दिया गया है, बाकी सारा कुछ, वही है Exynos 788, 5 का प्रोसेसर दिया गया, उसमें 4 का प्रोसेसर था इसमें एक बढ़ा दिये गया है, 5 का प्रोसेसर दे गया तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है वहीं दोस्तों Samsung Galaxy A10 को नए अपडेट मिला है, अगर आपके पास है तो जाइए चेक करें, उसमें बहुत सारी फीचर्स होगी चलिए दोस्तों बात करते हैं आप Huawei Honor के तरब से बहुत सारी खबर आ रही है तो पहली खबर जो है, 9X जब इंडिया में लाँच होगा तो उसके बाद Honor का एक TV लाँच होने वाला है तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है वहीं दोस्तों Huawei का मेट 30 और मेट 30 प्रो का कुछ ग्लास वगारा टेंपर ग्लास वगारा लीक हो गया है जो देखने में काफी खोबसूरत लगता है दोस्तों इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि इसमें Sony IMX 600 का लेंस लगेगा जो बहुत ही देखने में काफी तगड़ा लेंस होने वाला है दोस्तों 6.7 इंच का इसमें डिस्पले होगा 4200 मिलियंपेर की बैटरी होगी 5.1 का फास्ट चार्जिंग होगा और कीरें 985 का इसमें प्रोसेसर होने वाला है ये 5G वेरियंट वाला फोन होगा आप देखें जब याएगा तो इसकी सारी डिटल देंगे वहीं दोस्तों Huawei Nova 5i ये जो है काफी तगड़ा फोन है बहुत ही जल्दी ये लांच होने वाला है दोस्तों 26 जुलाई को ये होगा मतलब कल देख लिए जब कल ये क्या कमाल मचाएगा लेकिन देखने में तो काफी खुबसूरत लग रहा है चलिए बात करते हैं अगली नियूस के तो अगली नियूस जो आ रही है दोस्तों Redmi के तरब से आ रही है Redmi अब TV के मामले में खुदने वाला है Xiaomi Redmi Redmi Xiaomi इस तरह को कुछ हो रहा है यह दोना आपस में लड़े वे लगता है रियल्मी को छोड़ दिये पीज़े तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है वहीं दोस्तों कल मैंने बसाया बताया था के Xiaomi का एक फोन आने वाला है जिसमें 64 मेगा पिक्सल का कैमरा होने वाला है लेकिन उसकी जो सेंसर है वो Samsung की होगी ISO सेल करके उसका एक GW1 वो सेंसर है दोस्तों जो 64 मेगा पिक्सल का इसमें होगा और इसकी फोटो ऐसे बताया जारी कि 8K TV में भी अगर इसका फिक्चर देखेंगे तो खटेगा नहीं तो इस तरह की कुछ खबर आई रही है एक बिल्ली का नकसा ही बना हुआ आपको जूम करके दिखाया है काफी खतरनाक लग रहा चलिए दोस्तों बात करते हैं हमारे फेबरेट ब्रांड Nokia की तो Nokia का ऐसा बताया जा रहा है दोस्तों के Nokia ने कल दो फोन लांच कर दिये है जो दोस्तों फीचर फोन है ऐसा बताया जा रहा है के Nokia 220 4G जिसकी प्राइज है 3000 रुपए और Nokia 105 जिसकी प्राइज है 800 तो इस तरह का है अब इंडिया में जब आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे चलिए बात करते हैं अगली नियूस की तो अगली नियूस जो आ रही है वो Nubia Z20 के तरफ से आ रही है 8 अगस को ये लांच होने वाला है दोस्तों बाहर चैना वगरा में और ऐसा बताया जा रहा है किसमें भी Snapdragon 855 का प्रोसेसर होने वाला है कैमरा काफी खतानाक होने वाला है और जब भी आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे लेकिन ऐसा बताया जा रहा है किसमें 48 प्लस 12 मेगर पिक्सल का सेंसर होने वाला है जब भी आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे चलिए दोस्तों बात करते हैं अब लिनोगो की तो लिनोगो सोया नहीं है दोस्तों लिनोगो के 11 बहुत ही जल्दी आने वाला है इंट्री लेवल का फोन होगा इसमें हीलियो P22 का प्रोसेसर ये लोग दे रहे है दोस्तों 12 मेगर पिक्सल का ट्रिपर रियर कैमरा होगा वर्टर ड्रोप डिस्पले के साथ होने वाला है 3300 मिली अंपेर की बैटरी होगी 4GB RAM 64GB internal memory के साथ आएगा जब यह आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे चलिए दोस्तों टेक निउस हुई खतम अब बात करते हैं डील्स की तो Flipkart Amazon में जाके खरीच सकते हैं बात करते हैं दोस्तों Honet Day Sale चल रहा है जिसमें 13,000 तक का डिस्कॉन मिल रहा है तो वो भी आप जाके Amazon वगएरा में खरीच सकते हैं Flipkart में दोस्तों Gadget Day Sale चल रहा है जिसमें 14,000 तक का डिस्कॉन लैपटप मिल रहा है और बहुत सारी चीज़ें मिल रही है तो आप जाके चेक करें आपको कुछ अच्छा मिल जाए बात करतें आपको A5S की तो इसकी जो विरियंट की जो प्राइस है दोस्तों वो कम हो गई है 2000 रुपए तो आप जाके Flipkart वगएरा में चेक कर सकते हैं आपको पसंद आया तो लेक्ट कर या और अपने अमेमाने तो चैनल सब्सक्राइब कर लिए चलिए दोस्तों